अच्छा यह जो आपने मुझे बेज़े हैं कीवर्ड आपके जो मेन कीवर्ड थे वो कौन से थे आपने क्या लिखके सर्च किया था मैंने आप फैशन पी किया था फैशन था और फैशन अस्टाइल फूट करेड़ टू यह आपने ना ठीक तरीके से सर्च नहीं की तो यह मैं एक्स्प्लेइन कर दूंगा आपको चीदा आप आप ऐसा करें मुझे ना अपनी लोगिन टेटेल बेजिए वाटसाइप पर बेजिने अभी सेंट करता है इस ने की तो लिंक लगता है इसने क्या किया यह अपनी किसी परोडॉक्त का निम लिख रहा? तो इसे मैं कर दूंगा स्पैम जैनियर कुमेंटों वो होते हैं जो आपकी पोस्ट के मतलग होंगे अगर आपकी पोस्ट में जो बात हो रही है वही बात नीची होनी चाहिए कुमेंट में कोई कर रहा हो के ऐसा कोई कहे ना कि आमने ठीक है और कई लोग होते हैं वो लिंक ले ले लेते हैं कमेंट के जरीए तो उनका आप अप्रूव कर सकते हैं लेकिन अगर वो मालुमार फराम कर रहे हैं किसी दूसरे को दूसरी ओडियंस को वो जो आमने लिखा है उसके मतलग ही आपको मजीर कुछ बताए और उसके बाद वो कि आप्रूव कर लेना है आप 두ब कर लेना है किनक्योंकर वो आपके उडियंस का बनाग कर रहा हूं ङसे मजीर इनफर मेशन की दे यह तक्रीबान उसी से मिलती जुलती है जो मैंने उस दिन थीम की कस्टमाइजेशन बताई है ना उसी थीम के सारी यह मिलता जुलता है तो यह सबसे पहले है जनरल सैटिंग यह साइट की ले आउट बूछ रहा है आम ने जो भी रखनी है वो रख सकते हैं फुल विट्स भी रख सकते हैं बोक्स ले आउट भी रख सकते हैं बोक्स फ्रेम ले आउट भी रख सकते हैं और यह फुल विट्स भॉक्स ले आउट इसका मतलब होता है कि अगर बोक्स ले आउट करेंगे तो वो फिराएगी यह जो फिला हाला है ना यह बोक्स ले आउट है यह इतनी की शेप है वो बोक्स टाइप की है और अगर हम फुल वेट से कर लें तो यह साइड पर कोई खाली स्पेस नहीं आएगी यह फुल फुल स्पेस लेगा पिर इधर तक फैल जाएगी उसके बार यह बोक्स फ्रेम लेयाउट है यह मैंने कभी ट्राइए नहीं की अब कर लेते ह हैं क्योंकि हर थीम में ना ओप्शन हर तना के लादा लादा ही होते हैं यह आप शायद देख सकते हैं इदर यह देखें जारा एक लाइन आ चुकी है पहले लाइन नहीं थी यह साइड पर यह दिखने में तो ठीक लग रही है इसलिए रहने देते हैं से उसके बार यह बै लगाने चाहते हैं तो इदे से लगा सकते हैं और यह इसके बारे में मुझे इलम नहीं यह बिसी थीम का यह ऑप्शन है बस और किसी में नहीं है करके देख लेते हैं तो उसका कोई effect है मझे नज़र आ नहीं रहा यह यह इदर आ गया यह देखे हैं इदर वाली साइड इदर आ चुकी मैं disable कर देता हूँ और उसके बाल लोगो आप लोगो चेंज करना चाहें तो इदर से आप कर सकते हैं इसे आपने remove कर देना है और इदर से new upload कर देना यह इसका interface वह पहले वाली थीम वाला ही है जो पहले जिसकी मैंने कस्टमाइजेशन बताई दी न्यूज मैज के पता नी नेक्स्ट मैज इसा और यह बाकी हर किसम के लोगो पूछ रहा है तो आप इदर इन सब का यह ही सेलेक्ट कर सकते हैं इदर मैं चलें कर देता हूं से और यह बाकी भी है मुबाइल लोगो है रेटीना मुबाइल लोगो साइड स्टीकी लोगो स्टीकी लोगो यह वाला होगा यह मैं नीचे स्क्रोल कर रहा हूं तो यह जो उपर मैनी शोर है यह स्टीकी मैनी शोर है इधर कोई लोगों नहीं नज़रा रहा है अगर मैं लगाना चाहूं तो मैं इधर से एड़ कर सकता हूं इधर यह मैं size भी बता रहा है तो आमने हर लोगों का जो यह size बताएंगे उसी आसाल से आमने create करने उसके बाद आजाता है header setting है इसमें header की सारी setting हो गई यह दो टाइप के एडर दे रही है यह थीम आप इसमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं और यह मैन्यू कलर्ड बॉर्डर यह वाला जो आरहा है ना बॉर्डर यह मुख्तली फिर रख है इसका बूच रहा है वो अगर इसे मैं हbor्व ra तो यह जो रंगड़ बना से होळा था हो जाएगा उसके बार यह ब्रेट करम ब्रेट करमम है मैं बाल में बताूंगा ऊसके बार कि उसके बार यह मैन्यू स्टाइल है सारा आप यह सारी सेटिंग को न आप जो फ्री हों तो इसे चेड़ चाड़ कर सकते हैं इसके साथ अगर जुरूरत हो आपको अगर आपको यह साइट ऐसे ठीक लग रही है तो आपने पी रहने देना और यह हैडर में जो कॉंटेक्ट आ जो हो रहा है ना यह देखें इदर यह phone number प्ता नहीं किसका यह नहीं यह त्वी वालों पुए लग कई और यह email आप इदर इसके जगा अपना email रख सकते हैं और phone number भी अपना रख सकते हैं अगर रखना चाहें नहीं तो आप तो ओपर वाली line को delete कर देंगे ए-mail आपने जब रखना है, तो ऐना, ओपने और ए-mail को रेखना है, ऐसे रखेंगे, तो यह clickable नहीं होगा, इसे हमने hyperlink बनाना है, clickable हमने बनाना है, तो, इसे मैं कर लेता हूं, copy, यह लिंक है इंसर्ट लिंक है यह मेल टू उन्होंने यह खुदी एड़ कर दिया है इसे मैं अपलाई कर दूंगा अब कोई इस पर क्लिक करेगा तो यह सिद्धा उसकी मेल बोक्स ओपन हो जाएगी यह बाकि सारी सेटिंग भी आप देख सकते हैं से ट्राई कर सकते हैं और यह न्यूस्टिकर न्यूस्टिकर यह ही डन है इसे मैं विजिबल करता हूं यह भी मैं आपको बता चुक हूं न्य यह असक्क है यह डेखा आप यह ब्रह्टिंग लिखा हुआ है और यह है यह चोँने लग गैं आ यह न्यूजिकर यह ब्रेकिंग की जगह आप आप कुछ और लिखना चाहें तो आप लिक começar फहने आगर लिख सकते हैं जैसा कि ब्रेकिंग निश लिखी आ मैंने आप कोई बेंगे लिए सकते हैं और यह पोश व गैद्ट पूश्रा आमने लेट सट पोश्ट घरomena स्लेक्टिड करवानी और या किसी के नहीं बगारा इदर आएंगे लिंक या नेम यह इनका नंबर भी आप चेंड कर सकते हैं और उसके बाद प्री सेट कलर हैं और यह है पिक कलर फोर दा थीम एक्सेंट कलर यह जैसे मैंने पहली थीम में भी बताया था अगर मैं इदर बिलू सेलेक्ट करेंगा तो लिंक का कलर भी बिलू हो जाएगा और यह इस तीम में अमक्सेंट का भी कलर चेंड करने का ऑफशन देड हुग आई जब्लत we उनका कलर मैं इदर से चेंड कर सकता हूं उसके बाद सेक्शन टाइटल पिक कलर फॉर सेक्शन टाइटल यह होगा कि जो भी हमारे किसी भी विजड का या मोड्यूल का जो टाइटल होता है नहीं यह उसका कलर है उसके बाद टाइप अगराफी इसमें फॉंट बगराएंगे यह फॉन्ट आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं यह सारा सारा कुछी यह पेले वाली त्रीम वाला यह यह भी मुझे उन्हीं की लग रही है त्रीम उसके बार यह बिलोग वाला और यह सारा कुछी सेम है यह प्री लोडर होता है लिसमरी लॉड करता हूँ साइड को यह सो रहा है ना यह यह प्री लोडर है आप अगर अपनी मर्मिका प्री लोडर लगाना चाहते हैं तो आपने कैंडिक बना नहीं है किसी एप के जरीए बना ले किसी वैब साइट के जरीए व आपने ऐनी जाईमेटिट लोगों बनवा ले आप जो 3200 फार्मट में होता है यह तो इन्हीं दिटी विडियो stimuli वो हमने बना लेनी है, तो हमने इदर से अपलोड कर देनी है, तो आपका यह पिर जो डिफाल्ट हो रहा है ना इसकी जगापर वह आएगा यह फूटर सैटिंग है यह जो आपकी वैबसाइट का एंड वाला यह साथ है फूटर यह उसकी सारी सैटिंग है उसका लोगो बगार इदर से आप अपलोड कर सकते हैं अपनी मज़़ी से अब फूटर अब आउट टेक्स्ट है जो अब आउट कि साइड किसके मतलग है हमने वो लिख नाइदर साइड डिटेल यह फूटर कोपी राइट टेक्स्ट पूछ रहा है सोचल आइकन है यह भी मैं पहले बता चुका हूं सेम ही है सारा कुछ गूगल प्लस का इदर शो हो रहा होगा आइकन यह गूगल प्लस का आइकन आ रहा है इसमें लिंक कोई नहीं है फिल्दाल आइश मैंने कर दिया रिमूव सेव कर दिया अब मैं रिलोड करके देखता हूं वह आइकन चला जाएगा यह आप देख सकते हैं गूगल प्लस का आइकन जा चुका है आमने जो भी आमने रखने है ना लिंक जिस भी सोचल मेडिया गए आपने सिर्फ उदर जाके अपनी परोफाइल का लिंक पेस्ट कर देना है और सेव सेटिंग कर लेना है फिलाल इन तीनों में कोई लिंक नहीं है अगर मैं इदर अपनी परोफाइल का लिंक रखना चाहूं तो मैंने करना यह है इदर मैंने आना है सोशल आइकन में डोट कॉम आगया आपकी जो भी आईटी है तो ऐसे आपने जितने भी सोशल मिडिया रखने है यूट्यूब का लिंक रखना है तो आप यूट्यूब का भी रख सकते हैं सारा इसी तरह से होगा इंपोर्ट एक्सपोर्ड ये भी वही सेम ओप्शन ही है इस अगर आप किसी और यही थीम की सैटिंग आ इसकी सैटिंग का आप किसी और वेबसाइड में अपलाई करना चाहते हैं जिसमें यह煮 लगी हो आपने इंगे से एकस्पोर्ड फाइल करनी है कफाहल आपके एकili ऑक मलें जाकर इधर से इंपोर्ड कर दिनी है अपलोड फाइल से और इदर इम्पोर्ट फाइल से उसके बाद अगर आप copy to link copy to clipboard कर लेंगे तो यह एक link को कॉपी हो जाएगा आपने करना ये है आपने दूसरी साइड में इंपार्ट फ्रोम कली बोड इधर वो लिंक पर्श करना है आपको कोई फाइनली डाउंडोड करनी पढ़ेगी इधर वो लिंक पेस्स कर देने और इंपोर्ड कर देने यही सैटिंग आपकी किसी और दूसरी साइड में जिद्द यही थीम होगी अप्ला ही हो जाएगी और उसके बाद होम पेज रह गए अब उसकी बता देता हूं मैं आपको यह का आपको मिल रहा है इदर थीम के साथ ही आया है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप लाइव इसे एड़िट कर सकते हैं अपनी थीम को यह देखें यह टूल बार आ चुका है यह डबलीपी बैकरी का टूल बार है इदर यह दे रहा है एड़ न्यू एलिमेंट का बटन कोई एलिमेंट अगर मैं अड़ करना चाहूं दे दिर से कट सकता हूं यह उसके डिटेल बगार आप पूछेगा इसे मैं फिलाल कट कर देता हूं यह टंपलेड्स है टंपलेड लाइपरेरी है यह आपको जो नीजे टंपलेड मिल रही है आप इनको किसी भी पेज़ पर आप अपलाई कर सकते हैं कि आमने इदर इंसर्ट कर देनी है जैसा वेली मेंटोर में मैंने बताया था टंपलेड पर क्लिक करें इंसर्ट हो जाती है और उसके बाद यह सैटिंग है इसकी पेज सैटिंग यह यह वाला जो मेरा पेज है इसका टाइटल है हॉम और यह कस्टम सी एस पूछ रहा है हम लाइब कस्तिमाईजेशन कर सकते हैं मुक्तलिफ डवाईजी का वीओ लेकर मैंने मॉबाइल की यह मुबाइल वीओ आ गया आपकी साइड का मुबाइल में ऐसी दिखती है अब लाइव इसकी भी इदर से सैटिंग कर सकते हैं मुबाइल की उसके बाद यह टैबलेट वगरा का भी आ रहे है और यह बैकरंड यह बैकरंड मैंने आपको बता थे यह बैकरंड पर जो वोटींग होती है यह उसकी सिटिंग है इसे आमने नएडीक शैड़ना से रहने देखे, अब यह नीचे आप जिस भी क्लिक करानेंगी इसकी जो Polizeरे, अगर इदर महां क्लिक करूँ तो यह पूरे ब मैंने इदर एड़िट पर क्लिक की है इस एलिमेंट का मैं टाइटर रख सकता हूं कोई भी और यह नीचे इसकी जगा मैं कोई और आर्टिकल सेलेक्ट कर सकता हूं और यह बाकि इसकी सारी सैटिंग है आप खुर से एक्स्प्लोर करें इसे और इसी तरीक से अगर मैं यह लगा हुए अगर इसे मैं कट इदर से कट करना चाहूं तो यह कट वो चुका है और यह मेरे पास ब्लोग की जगा मेरे पास मुझूद है तो इदर से मैं यह करूंगा प्लस का बटन वर्डप्स विजेट्स कि टीटी ऐलिमेंट्स है यह स्थीम के साथ जो ऐलिमेंट है वह इंद की तो यह दर से ओचुकी अगर मैं दर से बलोग डिलीट करना चाहूं इदर मैंने कट पर क्लिक करना है यह बलोग डिलीट हो और यह इसकी जगह मैं कुछ और रख सकता हूं यह डवली बैकरी का इस्तमाल आप ऐसे करेंगे अगर आप इदर से ही कोई भी कुछिमाइजेशन करना जाते हैं लाइव यह आपको नियों कोई भी कोलम वगारा वे ब्लोग वगार अड़ करने का भी ऑप्शन देता है और इसके लावा आप सेटिंग कर सकते हैं इसकी जैसे वह पिछली थीम की थी पेजीज में आना है जिस पेज को भी अड़िट करना है उसे इदर अड़िट पर क्लिक करना है य इस बिल्कल यह पिछली वाली थीम की तरह ही है आप इदर से भी पेज को एड़िट कर सकते हैं यह बता रहा है उपर यह एक कोलम है उसमें यह चार पोस्टें शोर ही है और यह नीचे उसका नीचे भी राजाता है एक स्लाइडर है नियू स्लाइडर है यह कॉस्तम हैटिं पर उसका नीचे यह एक खाली कोलम है और बस इतने यह साइड़ पर अगर मैं चाहूं यह जो है मेरी लेयाउट पहली अगर मैं अपनी पहली लेयाउट में ही कोई और रो या कोलम एड़ करना चाहूं तो मैंने यह प्लस पर क्लिक करना है यह नीचे तीन बार क्लिक हो वैं मुझे इस लिए मा डिलीट करते तौहं बांकी इतर पलस पर क्लिक करना है आपको जो भी चाहिए आमने जो भी इधर रखना है यह जो टीटी आलिमेंट्स है यह थीम के विजट रखना है आमने वह सिर्फ स्लेक्ट कर लेना है अगर मैं यह फिचर्ड न्यूज स्लेक्ट करना चाहूं तो मैंने इस पर क्लिक करना है यह आ जाएगा मेरी जो पहली लेयाउट है न उसमें आ जाएगा यह यह उसकी सैटिंग को गयरा पूछ रहा है और यह आ चुक है फिचर्ड न्यूज इसे आमने इदर से ड्रैग उगारा भी कर सकते हैं कहीं भी से ड्रैग कर सकते हैं और इसी तरीके से यह ड्रैगन ड्रोप के साथ आप इसे बिल्ड कर सकते हैं अपने पेज को अगर मैं न्यूज स्लाइडर के नीचे लाना चाहूं इसे मैं ड्रैग करेंगे इदर छोड़ दूंगा यह इसके नीचे आ जाएगा तो इसी तरीके से ना आप इसे कर लीजिए अपनी तीम को जो समझ ना है बाद में आप मुझे प्रावलम बताते जाएं हमें क्लास में जो भी आपकी प्रावलम होगी उसे सोल्व कर देंगे तीम वाली जो भी ह पिछले लेक्चर में हमने कीवर्ड रिस सर्च की थी गूगल के साथ जो हमें फ्री टूल मिलता है गूगल एड्स की तरफ से गूगल कीवर्ड प्लैनर है उसमें हमने सर्च की थी सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि आमने कोई भी एक टोपिक सोच लेना है और इन पाकिसान या शायद कोई और लिखा था आपने कोई भी ऐसा कीवर्ड प्रोवड करना है अगर आप अकेला जैसे उज्जार भाई आपने किया एक फैश् solve के ओर परवैर्ड करना है आप घूकर को जो परवड़ कर रहे हैं यह आप कर रहे हैं शोटेल होटेल कीवर्ड परवाइड कर रहे हैं, उसे पता नहीं लगेगा कि ये फैशन में कौन सी चीज डूण रहे हैं, तो इस तरीके से न वो फिर आपको कीवर्ड दिखाएगा रहे मिले से, तो आपने इसे बचने के लिए आपने एक complete topic सोचना है पहले, आप जिस पर भी लिखना चाहते हैं, ज के difficulty भी low है, difficulty मैं बताऊंगा, वो कैसे चेक को होगी, हम free tools के जरीए करेंगे चेक, अगर आप paid भी बाद में buy करना चाहें, तो बाद में कर लें, start है भी आपका start में, आपने मजीद कोई पैसे नहीं, आपने खर्च करने हैं, फिलाला पैसे ही अपना काम चलाएं, आप Google keyword planner अकेला इसी के जरीए अगर आप चलाना चाहते हैं, अपना काम तो चला सकते हैं, आपने इदर भी low competition वाले जो हैंना keyword, आपने वो use करने हैं, एक तो होता है आपका primary keyword, जो main keyword होता है, वो हमने title में भी इस्तमाल करना होता है, यह हम content writing में सीखेंगे, हमने keyword कहां कहां पर हमन इसका login में तो नहीं issue आ रहा था आपको, मैंने वो video भी बना कर बेई दी, यह मैं साइट ओपन करता हूं इनकी, ads.google.com है इनका link, यह location पाकिसान की सेट है, तो अब आम में से ना कोई मुझे बताए कोई से keyword पर सच की जाएगा, संब्सक्राइल, से जाएगा, इसका library इसका सबस्था है, विए सब्सक्राइब हम सब्सक्राइब आपको, प्रूजार बाई आपने कौन सा कीवर्ड सच्च किया था फैशन किया था केला मैंने फैशन किया था अब उसको कर लें यापने फैशन किया था ना तो सारी उसके रिलेटेट जो कीवर्ड आये थे वो मिक्स आये हैं सारी तो यह कोई एक स्पैसिफिक टोपिक के मतलग नहीं आये इसे आपको लिखने में आज़िकर लिखने में मुश्किल होगी ऐसे तो इसलिए हमने पहले सोचना आता है एक टोपिक सोचना आता है फिर उसके मतलग हमने कीवर्ड रिसर्च करनी होती है करते हैं तो पहले हमने टोपिक लाजमी सोचना है अगर आपको टोपिक की समझ नहीं आ रही मैं कौन सा टोपिक पर लिखूँ क्योंकि यह हर किसी प्यद्ट तो इतना माइंड नहीं होता जो राइटर वगएरा होते हैं उनके माइंड में तो आ जाते हैं ख्याल खुल से ह हमने करना यह है आप किसी साइट पर जाकर भी आइडिया ले सकते हैं आपको इस साइट ऑपन करें उसके आर्टिकल रीड करें उनमेंसे आडिया ले सकते हैं उसके बाद आप ऐसा कर सकते हैं इदर लिखें अच्छा आपको ना मैं एक प्लगिन इसका क्रूम का एक्स्टेंशन बताता हूँ वो यूज करें आप कीवर्ड एवरी वियर एस का ने वो हमें सुगेशन देता है नीचे तो मैं एड़ करता हूँ अभी आपके सामने कीवर्ड एवरी वियर यह काफी कुछ फ्री में हमें प्रोवाइड करतेता है अभी मैं आपके सामने एड़ करूंगा इसे इस पर पहले ऊपर सजैस्ट का लगा हूँ है लेकिन वो टीन सर्ची से तक काम करता है इसलिए अब मैं यह लगाऊंगा आपके सामने उसे मैं डिसेबल कर दूँगा यह मैं अट्टू कर देता हूं इसे मैं दुबारा लिंक पर रिता हूं आपको तो आपना लाजमी जाएन करें हम की वट इस साच को खतम करते हैं इसला कल से उन पर जैसे शुरू करेंगे